प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल StudyWithPradeep पे। दोस्तों, UPsssc breaking news में हम आपको बताने चल रहे हैं Upsssc pet का नोटिफिकेशन जारी कर दिया, जिसकी संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में सिलेबस आपको पहले से पता है, हालांकि फिर से आपको सिलेबस और सारी जानकारी आपको पीडीएफ के रूप में सिलेबस प्रोवाइड कराए जाएंगे और सारी जानकारी उसकी क्लासेस कब से चलेंगी, क्लासेस आपके लिए फ्री हैं और क्या उसका शेड्यूल है, कैसे आपका सब कुछ होगा उसके बारे में हम आपको बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन यहाँ पे आप इतना जानिए कि Upsssc pet का फॉर्म आपका जारी कर दिया गया है, तो इसके लिए कौन सी बुक होगी, क्या एग्जाम पैटर्न होगा, सब कुछ हम आपको एक एक करके अलग अलग वीडियोज में बताते रहेंगे। तो इसके लिए आपको करना होगा चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब और अपने दोस्तों को करना होगा शेयर। तो चलिए देखते हैं क्या है Upsssc pet के लिए। अगर आप देखें तो मैंने आपको एक वीडियो के माध्यम से बताया था कि ओटीआर अगर आप नहीं किए हैं तो आप अपना ओटीआर कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा जहां से आपको ओटीआर वाला वीडियो मिल जाएगा। अगर आप नहीं देखें जरूर देख करके वहां से आप ओटीआर करना सीख जाइए। उसके बाद बात कर रहे थे यहाँ पे Upsssc start online form application, तो ये Upsssc pet का फॉर्म आपका स्टार्ट कर दिया गया है, जिसकी नोटिफिकेशन आपको सरकारी रिजल्ट पे भी मिल जाएगी, Upsssc की साइट पे मिल जाएगी, जो आपका उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की जो साइट है उस पर भी आपको मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं, मैं आपको सरकारी रिजल्ट पे ले चल के दिखा देता हूँ, एक बार आप देख लेंगे कहाँ पे है। तो मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ, आप चैनल पर बने रहेंगे तो आपको दिखने को मिलेगा। तो एक मिनट आप धैर्य रखें और मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए, आप यहाँ पे या तो आप डाल दीजिए यूआरएल पे जाइए, गूगल पे जाने के बाद आप यूआरएल पे यहाँ पे डाल सकते हैं UPSSC। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा UPSSC। देखिए उत्तर UPSSC government dot N I C dot in पे ये आपकी साइट है, UPSSC G O V dot in पे जा करके आप क्या करेंगे, लॉगिन कर देंगे। तो इसको जैसे ही लॉगिन करेंगे तो आपके पास एक पेज खुल करके आएगा जो इस प्रकार से होगा, जिसमें सब कुछ दिया होगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे मेरा जो है मोबाइल वर्जन पे नहीं, मैंने आपको इसको जो है किस पे कर दिया, लैपटॉप वर्जन पे कर दिया, यानी डेस्कटॉप वर्जन पे। तो आपको यहाँ पे आपके मोबाइल में सीधे मिल जाएगा। नीचे यहाँ पे देखिए तो विज्ञापन तिथि यहाँ पे दिखाई जा रही है, विज्ञापन संख्या एक परीक्षा 2021, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा, प्रीलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट यहाँ पे दिया गया है। ये देखिए नोटिफिकेशन नोटिस बोर्ड में। तो जैसे ही नोटिस बोर्ड में आप देखेंगे तो इसको हम सबसे पहले क्या करते हैं, ओपन करते हैं। और जब मैं ओपन करूंगा तो आपके सामने एक इंटरफेस खुल के आएगा। एक सेकेंड रुक जाइए, इंटरफेस खुलना चाहिए। और एक गूगल ड्राइव, अच्छा ये तो नोटिस है, जो नोटिस आपकी है कि यहाँ पे नोटिस आप देख लेते हैं, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा की जो आपकी नोटिस है, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा की ऑनलाइन आवेदन रजिस्ट्रेशन प्रारंभ होने की थी पाँच मई, पाँच, माफ़ करिएगा, पच्चीस मई, पच्चीस मई, पाँच नहीं, पच्चीस मई 2021 से यहाँ पे देखिए ऑनलाइन आवेदन रजिस्ट्रेशन प्रारंभ होने की तिथि 25 मई से है। और ऑनलाइन शुल्क जमा करने की जो प्रारंभिक तिथि है वो है 25 मई से, ये भी आप 25 मई से फॉर्म जमा कर सकते हैं। परीक्षा हेतु रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन ऑफलाइन सबमिट जो है 21 तारीख तक आप इसको सबमिट कर सकते हैं। संशोधन के लिए आपको टाइम मिलेगा और 28 तारीख तक, 28 जून तक आप इसमें संशोधन भी, अगर आपके फॉर्म में कोई डिफ़ॉल्ट आ जाता तो आप उसकी संशोधन कर सकते हैं। यहाँ पे बाकी उसके बारे में सारी जानकारियाँ दी गई कि ऑनलाइन आवेदन आप कैसे करेंगे, ये सब कुछ है। देखिए प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में क्या करेंगे, 21 जून तक आप मध्य रात्रि तक भर सकते हैं। और यहाँ नीचे आ जाएँ तो आयोग के पहले, सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली कोई भी नोटिफिकेशन आपको बताई जाएंगी। और क्या-क्या ग्रेड पे है, कैसे है, इसका फॉर्म भरने का तरीका क्या है, सब कुछ यहाँ देखिए। ग्रेड पे कितना होगा उसके बारे में, तो कितने अलग-अलग सिस्टम है उस सब के बारे में एक एक करके यहाँ पे जानकारियाँ दी गई। शैक्षिक अर्हता क्या होगी, ये जरूरी है तो इसको देख लेते हैं। शैक्षिक अर्हता की बात करें, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में हाई स्कूल समकक्ष अथवा इसके उच्च शैक्षिक अर्हता धारित करने वाले अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। यानी अगर आप हाई स्कूल पास हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अतः ऐसे सभी अभ्यर्थी जिनके द्वारा आवेदन पत्र सबमिट करने की अंतिम तिथि से पूर्व हाई स्कूल समकक्ष अथवा इसके उच्च परीक्षा अर्हता धारित कर ली हो, वे प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में आवेदन कर सकते हैं। उल्लेखनीय है कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के उपरांत विभिन्न विभागों से विभिन्न प्रकार के संगत पद के अधियाचन या सेवा नियमावली के अनुसार ही विज्ञापन जारी किया जाएगा, जिसके सापेक्ष अनिवार्य अर्हता रखने वाले अभ्यर्थी जिन्हें प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी पीईटी प्रीलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट की परीक्षा दी हो के द्वारा ऑनलाइन आवेदन किया जाएगा, जिनमें से प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के स्कोर के आधार पर शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थी यथा यथावश्यक मुख्य परीक्षा, कौशल परीक्षा, शारीरिक दक्षता परीक्षा इत्यादि का आयोजन कराया जाएगा। नोट: हाई स्कूल अथवा इसके समकक्ष से, से कम अनिवार्य अर्हता के ऐसे पद जो आयोग के परिधि में आते हैं, उन यदि उनका अधियाचन प्राप्त होता है तो उनके संबंध में आयोग निर्णय के अनुसार अलग से कौशल परीक्षा परीक्षा कौशल परीक्षा, शारीरिक परीक्षा आयोजित की जाएगी, जिसकी सूचना समय पर आयोग की वेबसाइट पर आपको दी जाएगी। आयु सीमा की अगर बात कर लें तो ये जो सबसे ज़्यादा जरूरी है, तो आयु सीमा की अगर बात कर लें तो 40 वर्ष तक, अधिकतम 40 वर्ष तक और न्यूनतम आपका 18 वर्ष है और 21 वर्ष है। कुछ ऐसी परीक्षाएं हैं जिसमें 21 वर्ष है, जैसे लोअर पीसीएस का जो पद आएगा उसके लिए क्या है, 21 वर्ष होगी। ठीक है, तो आप मान चलिए कि आप 18 वर्ष से लेकर के और कितने वर्ष की आयु होनी चाहिए, 40 वर्ष तक, 40 वर्ष से ऊपर आयु वाले इसमें सबमिट नहीं कर पाएंगे। ठीक है, उसके बाद नीचे अगर आ जाते हैं तो जो नियमावली के अनुसार छूट दी गई है, जैसे यहाँ आप देखिए तो कह रहा कुशल खिलाड़ियों को 5 वर्ष की छूट अनुमान है, पूर्व भूत जो भूतपूर्व सैनिक है उनके लिए 3 वर्ष की छूट है 1 जुलाई तक। ठीक है, उसके बाद अगर बात कर लें तो जो घटाकर परिणाम स्वरूप शर्त के साथ अनुमन होगी जिसके अच्छा। और उसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं तो पंद्रह बढ़ आगे बढ़ जाते हैं। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के स्कोर किए गए अभ्यर्थी। आरक्षण की अगर बात कर लें तो आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली विज्ञा विज्ञापनवार मुख्य परीक्षाओं में अधिनियम, शासनादेश एवं सेवा नियमावली के अनुसार लंबवत अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात, अन्य पिछड़ा वर्ग और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को क्षैतिज आरक्षण, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के अतिरिक्त दिव्यांगजन, भूतपूर्व सैनिकों एवं महिलाओं को भी अनुमन्य होगा तथा आरक्षण के प्रावधानों के अनुसार अभ्यर्थियों के प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के स्कोर के आधार पर मुख्य परीक्षा हेतु इनको शॉर्टलिस्टिंग की जाएगी। परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम, तो इसके बारे में अगर हम बात करें, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा हेतु पाठ्यक्रम को सर्वसाधारण को सूचनार्थ आयोग की वेबसाइट पर 20 दो 2021 को अपलोड किया गया था। मैंने अपने वीडियो के माध्यम से आपको बताया था। हालांकि मैं आपको फिर से पीडीएफ के रूप में सिलेबस आपको प्रोवाइड कराऊंगा, पूरी जानकारी सिलेबस की फिर से दूंगा, क्योंकि सिलेबस में कई बार आपके कई एक्सपेक्टेड सिलेबस हैं, कई ऑफिशियल सिलेबस हैं, तो इस बार का सिलेबस मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा जिसमें सारी क्लासेस आपकी कैसे चलेंगी, क्या होगा प्रारूप, सब कुछ आपको उसी वीडियो में बताया जाएगा। यहाँ पे देखिए आपका जो क्या कहते हैं नॉर्मलाइजेशन होगा, ठीक है, उसके बारे में जानकारियाँ दी गई हैं। तो यहाँ पे आवेदन कैसे करें इसके बारे में भी जानकारियाँ दी गई हैं, ठीक। उसके बाद नीचे चले जाएंगे तो यहाँ पे आवेदन करने की प्रक्रिया है, सब कुछ है आपका दिया गया है, ओटीआर है आपका। और उसके बाद नीचे चले जाएंगे तो हस्ताक्षर है और यहाँ पे कुछ डिक्लेरेशन दिए गए हैं तो उसको आप पढ़ लेंगे। तो कुछ इसमें खास ऐसा नहीं है। हाँ, आवेदन शुल्क जो आपको जानना है एक सौ साठ मतलब जनरल के लिए एक सौ पचासी रुपये, ओबीसी के लिए एक सौ पचासी रुपये, अनुसूचित जात के लिए 95 और अनुसूचित जनजात के लिए 95 और दिव्यांगजन यानी विकलांग जन हेतु कितना है 25 रुपये फीस लगेगी, ठीक है। फॉर्म का प्रिंट आउट लेना होगा आपको, वो तो ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं, संशोधन कर सकते हैं आप, अगर आपको कोई दिक्कत हो जाती है फॉर्म भरने में तो आप संशोधन कर सकते हैं। अट्ठाईस छः तक आपका संशोधन मान्य होगा। और उसके बाद यहाँ पे कुछ खास है नहीं, आरक्षण का अनुमन्य नहीं। अच्छा, यहाँ क्या है, अनुसूचित जात अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण अनुदेश। अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात, अन्य पिछड़ा वर्ग, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित भूतपूर्व सैनिकों को जो उत्तर प्रदेश राज्य के मूल निवासी नहीं है उनको आरक्षण नहीं दिया जाएगा। यानी अगर आप उत्तर प्रदेश के नहीं हैं तो आपको आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा, आप जनरल में काउंट किए जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे रिट संख्या दो है। हाँ, आर्थिक रूप से ये देखिए एक थोड़ा सा है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए ईवीएस के अंतर्गत आरक्षण का दावा करने वाले अभ्यर्थियों के परिवार के समस्त स्रोतों, वेतन, कृषि, व्यापार और व्यवसाय आदि से से आय आवेदन करने के वर्ष के पूर्व आय आय रुपया आठ लाख से कम हो, यानी आठ लाख से ज़्यादा आपकी इनकम नहीं होनी चाहिए, और आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्गों को दस प्रतिशत आरक्षण दिए जाने के संबंधी उत्तर प्रदेश शासन की अधिसूचना इतने के अंतर्गत एक इकतीस अगस्त 2020 के विहित शर्तों के पुकारते हैं तो दस परसेंट आरक्षण आपका मान्य होगा, ठीक है। यानी आठ लाख से ऊपर आपकी अगर इनकम नहीं है तो आप आरक्षण पा सकते हैं, दस परसेंट आरक्षण आप ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आ जाएँ तो कुछ खास नहीं है बिंदु में, और सिलेबस तो मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। तो ये एक नोटिस थी, जो नोटिस आपको जानना जरूरी था, मैंने आपको दे दिया। एक तो ये नोटिस थी, दूसरी चीज़ यहाँ पे अगर आप ध्यान देंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे, उसी के साथ साथ मैं बैक आता हूँ और आपको दिखा दूँ, एडवर्टाइजमेंट नंबर दिया गया है प्रीलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट का, और यहाँ पर दिया गया है कि एक एग्जाम 2021 का आपका 25 तारीख से रजिस्ट्रेशन होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन 25 तारीख से स्टार्ट कर दिया गया है, लास्ट डेट है आपकी 21 जून तक। 21 जून तक आप फीस भी डिपॉजिट कर सकते हैं। और उसके बाद जो आपका संशोधन है वो यहाँ पे नहीं दिया गया है, यहाँ पे जा कर के आप अप्लाई कर सकते हैं, अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, अपना फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म कैसे भरना है ये भी हम आपको बताएंगे, और दूसरी सबसे बड़ी चीज़ आप अपना रजिस्ट्रेशन खुद मोबाइल से कैसे कर सकते हैं ये भी हम आपको बताएंगे। और इसी के साथ एक बड़ी जानकारी जो आपको बताई जाएगी, सिलेबस, पाठ्यक्रम इत्यादि चीज़ें आपको एक एक करके अलग अलग वीडियोज़ के माध्यम से बताए जाएंगे, जिसमें आप चैनल पे जुड़ेंगे तो आपको चैनल पे पूरे UPsssc Pet की फ्री क्लासेस आपको मिलेंगी, जिसमें आपको नोट्स, पीडीएफ, प्रैक्टिस पेपर सब कुछ आपको चैनल पे फ्री में मिलेगा। क्लासेस कब से चलेगी इसके लिए हम आपको पाठ्यक्रम और सिलेबस के बारे में जब बताएंगे तो वहाँ पर आपके क्लासेस के बारे में भी बता देंगे। तो जल्दी से चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।